हेलो फ्रेंड्स, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ करेंट अफेयर, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं आपकी जुलाई माह के करंट अफेयर पे। जुलाई माह में 1 से लेकर के 15 जुलाई तक के करंट अफेयर पे आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों के लिए एक इन्फॉर्मेशन है, ध्यान दीजिएगा। CGPSC e-pathshala का जो half yearly current affair notes जो PDF form में लॉन्च किया गया था, अब वो मार्केट में अवेलेबल हो रहा है प्रिंटेड बुक के फॉर्म में। जी हाँ, हमने जो है अपना बुक प्रिंट करके पब्लिश करके इसे डिस्ट्रीब्यूट करना चालू कर दिया है, जो कि आपको नेक्स्ट वीक 21 से 22 जुलाई के आसपास आपको बुक डिपो में मिल जाएंगे, स्पेशली रायपुर और बिलासपुर में। अगर जिस किसी को भी आपका बुक बाय करना है वो बिलासपुर के एलोरा बुक डिपो में और रायपुर सदर बाजार के सुरेश बुक डिपो में जाकर के इस बुक को परचेस कर सकते हैं। अभी फिलहाल ये दो बुक में सप्लाई दी जा रही है, जो कि आपको अवेलेबल होगा 21 या 22 तारीख के आसपास सुरेश बुक डिपो सदर बाजार रायपुर और एलोरा बुक डिपो बिलासपुर। ठीक, आसपास के भी जो जिले हैं वहां पे भी बुक इसका डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। आने वाले समय में जब नेक्स्ट हमारा half yearly current affair launch होगा दिसंबर के समय, तो इसे पूरे छत्तीसगढ़ लेवल पे इसे डिस्ट्रीब्यूट किए जाने की प्लानिंग है। लेकिन हाँ, अब नेक्स्ट टाइम से आप लोगों को एक प्रिंटेड बुक ही अवेलेबल होगा और ये जो बुक पब्लिश किया जा रहा है इसमें किसी प्रकार का वाटरमार्क नहीं होगा। यानी कि जिस किसी ने भी PDF लिया है, अगर आप ध्यान देंगे तो उसमें हमारे लोगों का एक वाटरमार्क लगा हुआ है, ताकि कोई भी जो है इस PDF का मिसयूज ना करे या कोई भी संस्था जो है इसका प्रिंट निकाल करके उसे अपना नोट्स ना बता दे, इसलिए उसमें एक वाटरमार्क दिया गया है। लेकिन हम जो ये बुक प्रिंट कर रहे हैं उसमें किसी प्रकार का वाटरमार्क नहीं रहेगा। ये एकदम neat and clean book print करके मार्केट में अवेलेबल कराया जा रहा है। ठीक है, तो बुक डिपो जो है आपको नीचे स्क्रीन में शो हो जाएगा। सदर बाजार रायपुर सुरेश बुक डिपो और बिलासपुर के एलोरा बुक डिपो में ये बुक्स आ रहे हैं। ठीक है, चलिए छत्तीसगढ़ करेंट अफेयर, जिसमें सबसे पहले नंबर पर हम देखेंगे भारत का सबसे बड़ा मानव निर्मित जंगल। इसे ध्यान दीजिए, काफी इंपॉर्टेंट है। भारत का सबसे बड़ा मानव निर्मित जंगल जो है ये बनाया जा रहा है या इसे विकसित किया जा रहा है आपके नंदिनी माइंस भिलाई दुर्ग में। ठीक है, आपके दुर्ग जिले के भिलाई शहर में मौजूद है नंदिनी माइंस। ये जो नंदिनी माइंस है ये चूना पत्थर यानी कि लाइम स्टोन का माइंस है। ठीक है, इस नंदनी माइंस, ये नंदनी माइंस के खाली पड़े जमीन पर यहां पर मानव निर्मित जंगल यहां पर बनाए जा रहा है, विकसित किए जा रहे हैं। ये अभी प्रस्तावित है, ध्यान दीजिएगा। इस क्षेत्र में यानी कि नंदनी माइंस के खाली पड़े क्षेत्र में जो आपका जंगल का जो एरिया होगा ये होगा 2500 एकड़। 2500 एकड़ में ये जंगल को विकसित किया जा रहा है, जो कि भारत का सबसे बड़ा मानव निर्मित जंगल होगा। ठीक, तो ये जो 2500 एकड़ में तो इसका फैलाव है, लेकिन ध्यान दीजिएगा इसमें से 885 एकड़ में 85,000 के आसपास जो है पेड़ या पौधे रोपे जाएंगे। ठीक, इसका जो लागत है, इसका लागत है 3 करोड़ रुपए, और जबकि ये पूर्ण होगा 3 साल में। 3 साल में इस जंगल को विकसित किए जाने की प्लानिंग है और इसमें जो खर्च हो रहा है ये है लगभग 3 करोड़ रुपए के आसपास। इसमें जो विशेषतः जो वृक्ष या जो पौधे रोपे जाएंगे वो है आपके सागौन, आंवला और औषधि वाले पौधे इसमें मुख्य रूप से आपके रोपित किए जाएंगे। ठीक है, देखिए ध्यान दीजिएगा, विशेष बात जो आपका नंदनी माइंस है हमारे छत्तीसगढ़ के दुर्ग जिले के भिलाई शहर में, यानी कि भिलाई क्षेत्र के अंतर्गत आने वाला जो नंदनी माइंस है, ये नंदनी माइंस एशिया का सबसे बड़ा जबकि दुनिया का दूसरा बड़ा आपका लाइमस्टोन का माइंस है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये जो नंदनी माइंस है या नंदनी जो लाइम स्टोन माइंस है, ये एशिया का सबसे बड़ा और दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा आपका लाइम स्टोन यानी कि चूना पत्थर का आपका माइंस है। ठीक, ये जो आपका नंदनी माइंस जो है ये सप्लाई करता है चूना पत्थर बीएसपी को। ठीक है, जो हमारे भिलाई में मौजूद है आपका भिलाई इस्पात संयंत्र, ठीक है, सेल का एक यूनिट है बीएसपी, इसको ये चूना पत्थर का सप्लाई करता है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, वर्तमान में देश का एकमात्र जंगल, यानी कि वर्तमान में मानव निर्मित देश का एकमात्र जंगल मौजूद है अभी वर्तमान में असम में। ठीक है, जिसका क्षेत्र है आपका 1300 एकड़ के आसपास। 1300 एकड़ के आसपास के क्षेत्र में देश का एकमात्र जंगल आपका वर्तमान में मौजूद है। लेकिन जो हमारे नंदनी माइंस जिसे विकसित किया जा रहा है आपके दुर्ग जिले में, ये 2500 एकड़ का है, जो कि इससे ज्यादा है। अगर ये विकसित हो जाता है तो ये भारत का सबसे बड़ा मानव निर्मित जंगल होगा। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है 1500 साल पुरानी अभिलिखित प्रतिमा। यहां पे ध्यान दीजिएगा क्या बताया जा रहा है, 1500 साल पुराना प्रतिमा तो है, लेकिन कैसी प्रतिमा है, अभिलिखित प्रतिमा। देखिए हमारे प्रदेश में पाया गया पहला ऐसा प्रतिमा है जिसमें कुछ लिखा हुआ है। देखिए जैसे अभिलेख, पहले क्या अभिलेख मिलते थे, गुहा लेख मिलते थे, यानी गुफाओं के लेख मिलते थे, चट्टानों पे हमें लेख लिखे हुए मिलते थे, स्तंभ पे लेख लिखे हुए मिलते थे, ठीक है। लेकिन पहली बार ऐसी मूर्ति मिली है जिसमें मूर्ति के ऊपर ही कुछ लिखा हुआ है। इंपॉर्टेंट है, हमारे छत्तीसगढ़ में पाया गया पहला ऐसा प्रतिमा जो कि एक अभिलिखित प्रतिमा है, प्रतिमा के ऊपर ही कुछ लिखा हुआ है। देखिए ये प्रतिमा कहां से प्राप्त हुआ? ये प्रतिमा प्राप्त हुआ है आपके अरंड क्षेत्र पिथौरा महासमुंद, महासमुंद जिले के पिथौरा के अंतर्गत आता है आपके अरंड क्षेत्र। इस अरंड क्षेत्र से प्राप्त हुआ है आपके महिषासुर मर्दिनी माता का मंदिर, सॉरी महिषासुर मर्दिनी माता की प्रतिमा। इस महिषासुर मर्दिनी माता के प्रतिमा में जो है आपके ये प्रतिमा जो है ये अभिलिखित प्रतिमा है। देखिए ये जो महिषासुर मर्दिनी माता की जो प्रतिमा है ये पांडुवंशीय कालीन प्रतिमा है। जो हमारे छत्तीसगढ़ में जो आपके पांडुवंशीय शासक थे उनके काल की ये प्रतिमा है आपके महिषासुर मर्दिनी माता की प्रतिमा। ठीक, इसके साक्ष्य किस प्रकार से उसे ध्यान समझते हुए चलिएगा। विशेष बात यह है कि इस प्रतिमा में जो इस प्रतिमा के पीछे जो लेख उत्कीर्ण है उसमें सिरपुर के राजा बालार्जुन का जिक्र है।
पांडुवंशीय शासक महाशिवगुप्त बालार्जुन, ठीक है, उनका जिक्र है आपके इस 1500 साल पुरानी महिषासुर मर्दनी माता की प्रतिमा में, ठीक है। देखिए ये जो आपका अभिलिखित प्रतिमा है उसमें ध्यान दीजिएगा, ये हमारे प्रदेश की पहली अभिलिखित प्रतिमा है जिसके पीछे तरफ यानी कि प्रतिमा के बैक साइड में आपके लेख उत्कीर्ण है। ये जो आपका लेख है, जो इस आपके मूर्ति के पीछे जो लेख उत्कीर्ण है, ये कुटिल नागरी लिपि और संस्कृत भाषा में है, ठीक है। कुटिल नागरी लिपि और संस्कृत भाषा का लेख है जिसमें 15 पंक्तियां हैं, ठीक है, यानी कि 15 लाइन में कुछ लिखे हुए हैं। ध्यान दीजिएगा, ये जो लेख लिखने वाले जो इसके रचयिता है उनका नाम है सुमंगल, ठीक है। पिथौरा में प्राप्त जो प्रतिमा है, जो अभिलिखित प्रतिमा है, उसके रचयिता है आपके सुमंगल, जो कि तारदत्त का पुत्र है, ठीक है। जो आपके पुरातात्विक विद जो प्रमाणित कर रहे हैं कि जो महिषासुर मर्दिनी माता की प्रतिमा के पीछे जो लेख पाया गया है उसके रचयिता सुमंगल है, जो कि तारदत्त के पुत्र है। जिसके सेकंड पंक्ति में, 15 पंक्ति में से जो सेकंड नंबर का जो पंक्ति है उसमें हर्षगुप्त और आपके पांचवें नंबर के पंक्ति में बालार्जुन का नाम का उल्लेख है। ध्यान दीजिएगा, ये जो आपके बालार्जुन है ये हर्षगुप्त के ही पुत्र है, हर्षगुप्त और वासटा देवी के सुपुत्र महाशिवगुप्त बालार्जुन। तो हर्षगुप्त का उल्लेख सेकंड पंक्ति में है, जबकि महाशिवगुप्त बालार्जुन का उल्लेख पांचवें पंक्ति में है। इंपॉर्टेंट है, हमारे प्रदेश में पाया गया पहला आपका अभिलिखित प्रतिमा, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका टूरी हटरी। अभी टूरी हटरी क्या है इसे समझिएगा। टूरी हटरी 600 साल पुराना महिला बाजार है। 600 साल पुराना, 600 साल पहले हमारे इस छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र में कलचुरी राजाओं का शासन हुआ करता था। उनके समय का यहाँ पे जो आपका टूरी हटरी आज भी मौजूद ये बाजार है जिसका नाम है टूरी हटरी बाजार। 600 साल पुराना कलचुरी कालीन बाजार है टूरी हटरी बाजार। कलचुरी कालीन लगभग 1402 ईस्वी के आसपास का यह बाजार है। ध्यान दीजिएगा, जो आपका जो कलचुरी कालीन राजा थे उस समय में कलचुरी कालीन शासक खारून नदी से हट करके अपना एक नया किला बनाते हैं बूढ़ा तालाब के आसपास, और बूढ़ा तालाब में जब वो आकर के अपना किला बनाते हैं तो उनके सेवा में लगे हुए जितनी भी जाति है वो भी उनके किले के आसपास आकर के बसना चालू होते हैं, और उसी जो बसाहट है उसी से लग करके आपका एक बाजार क्षेत्र ही बनता है जिसका नाम है टूरी हटरी। ध्यान दीजिएगा, टूरी का अर्थ होता है लड़की और हटरी का अर्थ होता है बाजार, ठीक है। आज भी हम बोलचाल के भाषा में आपका हाट बोलते हैं बाजार को, तो टूरी का अर्थ होता है आपका लड़की, जबकि हटरी का अर्थ होता है बाजार, जो कि पूर्णतः महिलाओं के द्वारा संचालित बाजार था, ठीक है। पूर्णतः महिलाओं के द्वारा संचालित बाजार था, महिलाओं के द्वारा संचालन होने के कारण ही इस बाजार का नाम पड़ा था आपका टूरी हटरी बाजार, ठीक।
विशेष बात यह है कि इस क्षेत्र का यह पहला महिला बाजार है, हमारे छत्तीसगढ़ का पहला बाजार जो कि पूर्णतः महिलाओं के द्वारा संचालित था। इसमें महिलाएं जो है एक चबूतरे पे सामान लेकर के श्रृंगार प्रसाधन जो डेली रोजमर्रा की यूज के जो सामान एक स्थान पर लेकर के बैठती थी और लोग खरीदने आते थे चबूतरा के हिसाब से। चबूतरे में आपके महिलाएं जो है अलग अलग कतार में बैठे रहती थी सामान लेकर के, तो पूर्णतः महिलाओं के द्वारा संचालित था, इसलिए इस बाजार का नाम है टूरी हटरी बाजार। और ये ऐतिहासिक स्थल आज भी मौजूद है हमारे छत्तीसगढ़ के रायपुर में। ध्यान दीजिएगा, यहाँ लोकेशन नहीं बताया गया है, रायपुर जिले में, रायपुर जिले में मौजूद है आपका टूरी हटरी बाजार। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका नक्सल प्रभावित जिला। ठीक है, नक्सल प्रभावित जिला हमारे छत्तीसगढ़ में वर्तमान में नक्सल प्रभावित जिलों की संख्या कितनी है पूछा जाए तो 14, बहुत इंपॉर्टेंट है। छत्तीसगढ़ में नक्सल प्रभावित जिलों की संख्या कितनी है? 14। देखिए याद करने का तरीका बता रहा हूं, पूरे एक एक जिले को याद करेंगे तो सब चीज भूल जाएंगे। एक बार में शॉर्टकट में याद रखना है। 7 जिले बस्तर संभाग के, बस्तर संभाग के 7 जिले कौन कौन से हैं? एक है कांकेर, दूसरा कोंडागांव, बस्तर, दंतेवाड़ा, सुकमा, नारायणपुर, बीजापुर। ये 7 जिले, पूरा का पूरा बस्तर संभाग जो है ये आपका नक्सल प्रभावित क्षेत्र है। ठीक, उसके बाद बस्तर संभाग से लग के ही बस्तर के ऊपर मौजूद है आपका राजनांदगांव। ठीक है, राजनांदगांव का मोहेला मानपुर वाला क्षेत्र। उसके बाद है आपका बस्तर संभाग से लग के ही है धमतरी। उसके बाद है गरियाबंद, महासमुंद, बलरामपुर, कवर्धा और मुंगेली। इस प्रकार से टोटल 14 जिले जो कि नक्सल प्रभावित जिले हैं। अब ये चर्चा में क्यों आया इसे समझिएगा। देखिए ये जो आपका मुंगेली जो है, मुंगेली को अभी 1 जुलाई 2021 को इसे नक्सल प्रभावित क्षेत्र के रूप में शामिल किया गया है, जबकि मुंगेली से पहले इसमें शामिल था बालोद जिला। ठीक है, दुर्ग संभाग का बालोद जिला पहले नक्सल प्रभावित क्षेत्र हुआ करता था। काफी समय से वहां पे किसी भी प्रकार की नक्सल गतिविधियां नहीं पाई गई, इसलिए बालोद जिले को इस सूची से बाहर कर दिया गया है, जबकि मुंगेली जिले को शामिल किया गया है। प्रश्न पूछा जाएगा कि हाल ही में किस जिले को नक्सल प्रभावित जिले के रूप में शामिल किया गया है, तो वो है मुंगेली। बाहर किसे किया गया है? बाहर किया गया है आपके बालोद जिले को, जबकि कवर्धा को अतिवादी मैदानी इलाका घोषित किया गया है। अतिवादी मैदानी इलाका का मतलब जो आपका जो नक्सलवादी जो आपकी गतिविधियां होती है ये दुर्गम क्षेत्रों में होती है, पहाड़ी वाले क्षेत्रों में होती है। ये गतिविधियां कभी भी आपके मैदानी क्षेत्रों में नहीं देखी जाती। लेकिन जो आपका कवर्धा ऐसा जिला है जो कि मैदानी इलाका होने के बावजूद भी यहाँ पे नक्सलवादी गतिविधियां पाई गई है। ठीक है, तो ये अतिवादी मैदानी इलाके के अंतर्गत आता है आपका कवर्धा। ठीक, <coughs> सॉरी, ध्यान दीजिएगा, ये लागू हुआ है आपके 1 जुलाई 2021 से।
1 जुलाई 2021 से लागू होने का मतलब यानी कि बालोद को बाहर किया गया है, मुंगेली को शामिल किया गया है और कवर्धा को अतिवादी मैदानी इलाका घोषित किया गया है। ठीक है, देखिए ये जो आपके 1 जुलाई 2021 को एक लिस्ट जारी हुआ था, ये सभी के सभी जो है आपके SRE list के अंतर्गत आते हैं। SRE list का मतलब क्या होता है? सिक्योरिटी रिलेटेड एक्सपेंडिचर, यानी कि जो क्षेत्र आपका नक्सलवादी गतिविधियों से जुड़ा हुआ जो क्षेत्र है, उस क्षेत्र के लिए जो आपके सेना की टुकड़ी हो गया, पुलिस की टुकड़ी जो वहां पे भेजी जाती है, तो उनके लिए उनका अलग से खर्च अलॉट किया जाता है, वही कहलाता है सिक्योरिटी रिलेटेड एक्सपेंडिचर। ठीक है, तो ये जो आपकी सूची है इसे ही कहा जाता है आपका SRE सूची। ठीक है, नेक्स्ट देखिए छत्तीसगढ़ मिलेट मिशन। अब ये छत्तीसगढ़ मिलेट मिशन होता क्या है समझिएगा। मिलेट का अर्थ होता है आपका तेजी से उगने वाले अनाज। ठीक है, तेजी से उगने वाले अनाज, या इसे ही हम कह सकते हैं साधारण बोलचाल की भाषा में मोटे अनाज। तो मिलेट का अर्थ होता है तेजी से उगने वाले अनाज। अब ये मिलेट मिशन का मतलब क्या समझिएगा। मिलेट मिशन के अंतर्गत प्रदेश सरकार कोदो, कुटकी और रागी का वैज्ञानिक तरीके से उत्पादन बढ़ाने के लिए इस मिलेट मिशन प्रारंभ कर रही है। देखिए, प्रदेश सरकार के द्वारा ऑलरेडी कोदो कुटकी का न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित कर दिया गया है आपके 3000 रुपए प्रति क्विंटल। प्रदेश सरकार ने घोषणा किया है कि कोदो कुटकी को जो है 3000 रुपए प्रति क्विंटल की दर से खरीदेगी प्रदेश सरकार। ठीक, और साथ ही साथ ये जो आपके कोदो कुटकी और रागी है इसे राजीव गांधी किसान न्याय योजना के अंतर्गत भी शामिल किया गया है। देखिए, राजीव गांधी किसान न्याय योजना जो कि धान के लिए इसे शुरुआती तौर पर प्रारंभ किया गया था, अब इसमें धान के अतिरिक्त 13 और फसलों को शामिल किया गया है और 13 अन्य फसलों में जो है आपके कोदो कुटकी रागी भी शामिल है। इसमें स्पेशली इस छत्तीसगढ़ मिलेट मिशन के अंतर्गत इनपुट सब्सिडी दिया जाएगा, यानी कि जो अपने खेतों में कोदो कुटकी और रागी का उपज ले रहे हैं उन्हें 9000 रुपये प्रति एकड़ की दर से, और जो पहले धान की उपज लेते थे अब अपनी फसल बदल करके कोदो कुटकी या रागी का उत्पादन करेंगे उन्हें 10,000 रुपये प्रति एकड़ की दर से इनपुट सब्सिडी दी जाएगी। और इन फसलों पर इनपुट सब्सिडी देने वाला छत्तीसगढ़ देश का एकमात्र राज्य है। ठीक है, आपकी कोदो कुटकी और रागी पर इनपुट सब्सिडी देने वाला छत्तीसगढ़ देश का एकमात्र राज्य है। इस मिलेट मिशन का मुख्य उद्देश्य किसानों की आय में वृद्धि करना और साथ ही साथ कुपोषण से मुक्ति दिलाना। ध्यान दीजिएगा, जो कोदो कुटकी रागी जो है ये कुपोषण यानी कि एक प्रमुख पोषण आधारित उपज है। ठीक है, तो कुपोषण से मुक्ति दिलाना जो है इस मिलेट मिशन का मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपके रमेश बैस। रमेश बैस जो कि छत्तीसगढ़ के पूर्व सांसद है, हमारे छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र के पूर्व सांसद है। ये हाल ही में नियुक्त हुए हैं राज्यपाल। कहां के? झारखंड। झारखंड राज्य के ये 10वें राज्यपाल नियुक्त हुए। ध्यान दीजिएगा, 10वें नंबर के राज्यपाल नियुक्त हुए आपके रमेश बैस। इससे पहले ये त्रिपुरा के राज्यपाल थे। त्रिपुरा के राज्यपाल के बाद अब ये नवनियुक्त राज्यपाल बने हैं। कहां के? आपके झारखंड के। झारखंड के 10वें राज्यपाल हैं। ठीक, नेक्स्ट देखिए, महासिरपाई मछली। ये जो महासिरपाई मछली है इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिए।
इसे अन्य नाम से जाना जाता है आपका tiger of river. Tiger of river मतलब नदी में रहने वाला शेर। महासीर, ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका महासीर जो मछली है ये मध्य प्रदेश की राजकीय मछली है, ठीक है। जैसे कि हमारे छत्तीसगढ़ का राजकीय पशु है वन भैंसा, राजकीय पक्षी है आपकी पहाड़ी मैना, वैसे ही आपके मध्य प्रदेश राज्य का राजकीय मछली है महासीर, जो कि एक मांस भक्षी मछली है, मांस खाता है यह मछली। इसके जो दांत की बनावट शेर के समान है, इसलिए इसे टाइगर ऑफ रिवर कहा जाता है। मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा वर्ष 2011 में इस महाशीर मछली को जो है राजकीय मछली का दर्जा दिया गया था। मुख्यतः यह मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी में यह मछली पाई जाती है। हमारे छत्तीसगढ़ में जो सीकासार जलाशय है, गरियाबंद जिले के सीकासार जलाशय में ये महासीर मछली पाई जाती है। और साथ ही साथ अभी हाल ही में चर्चा में क्यों रहा, क्योंकि इसका पालन किया जा रहा है कवर्धा जिले में, ठीक है। कवर्धा जिले में जो आपके फिशरीज कॉलेज है, उस फिशरीज कॉलेज के द्वारा अब इस महासीर पाई मछली का जो है आपका पालन किया जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मिसलेनियस विविध, ध्यान दीजिएगा। छत्तीसगढ़ में गरीबी रेखा में अग्रणी, ठीक है। छत्तीसगढ़ राज्य जो है ये भारत में गरीबी रेखा के जो आपकी गरीबी रेखा के अंतर्गत आने वाले जो नागरिक है उसमें अग्रणी है। छत्तीसगढ़ में निवास करने वाले कुल नागरिकों में से 39.93%, 39.93% जो आपके नागरिक है वो गरीबी रेखा के नीचे जीवन व्यापन कर रहे हैं। और इस परसेंटेज के साथ छत्तीसगढ़ जो है ये देश में पहले स्थान पर है, यानी कि सर्वाधिक गरीबी रेखा के नीचे जीवन व्यापन करने वाले लोग हमारे छत्तीसगढ़ में हैं, ठीक है। ओवरऑल इंडिया में सर्वाधिक गरीबी रेखा के नीचे जीवन व्यापन करने वाले लोग छत्तीसगढ़ में है। परसेंटेज कितना है? 39.93%। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट है आपके सरगुजा संभाग का सबसे बड़ा जलाशय। सरगुजा संभाग के अंतर्गत आपका सरगुजा आता है, कोरिया आता है, बलरामपुर आता है, सूरजपुर आता है, जशपुर आता है, 5 जिले आते हैं। इन 5 जिलों को मिलाकर के बना है सरगुजा संभाग। सरगुजा संभाग का सबसे बड़ा जलाशय कौन सा है पूछा जाए तो ध्यान दीजिएगा घुनघुट्टा जलाशय। इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल में आया था, वन लाइनर है, याद रख लीजिएगा। सरगुजा संभाग का सबसे बड़ा जलाशय कौन कौन सा है? आपके घुनघुट्टा जलाशय। नेक्स्ट है आपका पहला ऑनलाइन सहकारी बैंक। देखिए पहला ऑनलाइन सहकारी बैंक, आपके बैंक अगर मैं बात करूं, एक होता है आपका गवर्नमेंट बैंक, ठीक है, गवर्नमेंट बैंक, और दूसरे होते हैं आपके प्राइवेट बैंक। ये होता है आपका सहकारी बैंक, ठीक है, कोऑपरेटिव बैंक। जो सहकारी बैंक है, ध्यान दीजिएगा, हमारे प्रदेश में जो है आपके जिला सहकारी बैंक मर्यादित दुर्ग, इसने पहला ऑनलाइन फैसिलिटी देना प्रारंभ किया है, यानी कि ऑनलाइन सुविधा प्रदान करने वाला पहला सहकारी बैंक छत्तीसगढ़ का कौन सा है पूछा जाए तो जिला सहकारी बैंक मर्यादित दुर्ग, यानी कि आप डायरेक्ट याद रख सकते हैं दुर्ग जिला सहकारी बैंक करके। देखिए जो आपकी गवर्नमेंट सेक्टर के बैंक है, जैसे कि आपका SBI हो गया, आपका पंजाब नेशनल बैंक हो गया, प्राइवेट सेक्टर के बैंक HDFC हो गया, ICICI हो गए, ये सभी के सभी जो है अपने जो ग्राहक है उन्हें जो ऑनलाइन फैसिलिटी का मतलब जैसे इंटरनेट बैंकिंग हो गया, ठीक है, इंटरनेट बैंकिंग हो गया, मोबाइल ऐप हो गया, ये सारी सुविधा उनको प्रोवाइड कराते हैं। लेकिन सहकारी बैंक ये सब सारी सुविधा प्रोवाइड नहीं कराते। तो हमारे छत्तीसगढ़ का पहला सहकारी बैंक है आपका दुर्ग जिला सहकारी बैंक, जो कि पहली बार ऑनलाइन सुविधा प्रदान कर रहा है। उसके बाद प्रदेश में है कुपोषण दर। छत्तीसगढ़ में कुपोषण दर घट गया है, ध्यान दीजिएगा। पहले कुपोषण का प्रतिशत था आपका 26.33%, जो कि घट करके रह गया है आपका 23.37%। इस कुपोषण के परसेंटेज को याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जुलाई महीने में जो आपका कुपोषण का दर घट करके रह गया है आपका 23.37%, सेकंड वाले परसेंटेज को याद रखना है, ठीक। वजन त्योहार, वजन त्योहार क्या होता है? वजन त्योहार के अंतर्गत आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से प्रदेश सरकार कुपोषण के स्तर की जांच करती है, ठीक है। जो छोटे बच्चे होते हैं आपके 0 से 5 वर्ष आयु वर्ग के जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें कुपोषण के स्तर की जांच करने के लिए प्रदेश सरकार जो है हर साल वजन त्योहार का आयोजन करती है। इस साल वजन त्योहार का आयोजन किया जा रहा है आपके 7 जुलाई से लेकर के 16 जुलाई तक, ठीक है, वजन त्योहार का आयोजन किया गया। नेक्स्ट है प्रदेश का पहला सहकारी वैधशाला। प्रदेश का पहला सरकारी, यह सहकारी नहीं है सरकारी है, गवर्नमेंट, प्रदेश का पहला सरकारी वैधशाला ये खोला गया है आपके पंडरी रायपुर में, ठीक है, वैधशाला। नेक्स्ट है देश में सर्वाधिक महिला विधायक। ध्यान दीजिएगा, देश में जो आपके हर एक राज्य है, राज्य में विधानसभा होते हैं, तो वैसे ही देश में सर्वाधिक आपके महिला विधायक किस राज्य में है पूछा जाए तो वो है हमारा छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ राज्य विधानसभा में 14 महिला विधायक मौजूद है। ध्यान दीजिएगा, छत्तीसगढ़ में विधायकों की संख्या कितनी है? 90। 90 में से आपके 14 महिला विधायक है और इस आंकड़े के साथ छत्तीसगढ़ जो है देश में पहले स्थान पर है महिला विधायकों के मामले पे। तो इस आंकड़े को याद रखिएगा और ये 14 के आंकड़े को याद रखना है, ये इनडायरेक्टली प्रश्न बनेगा ही, ठीक है, कि छत्तीसगढ़ में महिला विधायकों की संख्या कितनी है, 14। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, एक एक बार उनका नाम भी देख लीजिएगा, ठीक। तो ये सारे के सारे है आपका 1 से लेकर 15 जुलाई तक के करंट अफेयर। किसी भी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और हाँ, बुक्स अवेलेबल हो रहे हैं आपके सुरेश बुक डिपो सदर बाजार रायपुर में और आपके बिलासपुर के एलोरा बुक डिपो में, ठीक है। चलिए।